नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों, आरजीपीवी लेटेस्ट अपडेट में लेटेस्ट न्यूज आई है जो कि आरजीपीवी छात्रों के एग्जाम से संबंधित है। तो दोस्तों, आरजीपीवी ऐसे नॉन फिट स्टूडेंट की संख्या सात हज़ार से ज़्यादा, मीन्स आरजीपीवी में आज जो लेटेस्ट न्यूज आई है वो दैनिक भास्कर पेपर में आई हुई है। तय अवधि में पास नहीं हो पाने वाले टेक्निकल कोर्सेज के छात्रों को फिर परीक्षा का मौका। तो मीन्स आरजीपीवी जो तय अवधि है, मीन्स एक फिक्स ड्यूरेशन होती है कि आपको इतने समय में अपना कोर्स कंप्लीट करना है, बट कुछ ऐसे छात्र भी हमारे हैं जो दिए हुए समय सीमा में अपना कोर्स कंप्लीट नहीं कर पाने से रह जाते हैं, जिसके लिए आरजीपीवी एक मौका दे रही है। तो दोस्तों, राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ऐसे छात्र जो कोर्स की अवधि में उसे पूरा नहीं कर पाते हैं उनके लिए फिर से परीक्षा आयोजित की जाएगी। ऐसे छात्रों को not fit for technical education NFT की श्रेणी में रखा जाता है। ऐसे छात्रों को जनवरी और मई जून में होने वाली परीक्षाओं में मौका दिया जाएगा। तो दोस्तों, जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जिनने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आरजीपीवी मीन्स एनएफटी के छात्रों के लिए जो मौका दिया जाएगा वो मई जून और अभी जो आपका है जनवरी और मई जून, मीन्स इनमें से किसी भी एक बार अपीयर हो सकते हैं। आरजीपीवी के अधिकारियों के मुताबिक बीई, बीटेक आदि कोर्स चार साल के होते हैं। बहुत से छात्र ऐसे होते हैं जो पाठ्यक्रम की तय सीमा में कोर्स का पूरा नहीं कर पाते हैं। ऐसे छात्रों को हर साल दो सेमेस्टरों को शामिल करते हुए तीन वर्ष का समय दिया जाता है। इसमें एक एक साल बढ़ाते हैं। इस तरह से सात साल में कोर्स को पूरा करना होता है। अधिकारियों के मुताबिक ऐसे करीब सात हज़ार छात्र हैं जो एनएफटी के दायरे में आ रहे हैं। कैरियर बचाने के लिए दो विशेष अनुकंपा अवसर दे रहे हैं। मीन्स अब आरजीपीवी की अधिसूचना जारी की है। ऐसे एनएफटी छात्रों को दो मौके जनवरी और मई जून में आयोजित होने वाली परीक्षा में दिए जाएंगे। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि छात्रों का कैरियर पर असर न पड़े। इसके तहत विवि में यूजी, पीजी सहित अन्य पाठ्यक्रमों तक तय प्रावधान के तहत जो छात्र समय सीमा में कोर्स पूरा नहीं कर सके हैं उन्हें दो विशेष अनुकंपा अवसर दिए जा रहे हैं। अगर इसके बाद भी वे कोर्स पूरा नहीं कर सकेंगे तो उस पर भी विचार नहीं होता है, तो उस पर फिर विचार नहीं होता है, तो राजभवन चले जाते हैं। अधिकारियों के मुताबिक तय समय सीमा में किसी कारणवश कोर्स पूरा नहीं करवाने वाले छात्र कई बार राजभवन चले जाते हैं। ऐसे में छात्र हित में उन्हें अनुकंपा अवसर दिया जा रहा है ताकि वे अब कोर्स को पूरा कर लें। आरजीपीवी के अधिकारियों के मुताबिक हर साल औसतन एक हज़ार छात्र एनएफटी के दायरे में आते हैं। इनकी संख्या घटती बढ़ती रहती है, कई बार यह डेढ़ हज़ार तक हो जाते हैं। पिछले साल हुई परीक्षा में पैंतालीस सौ एनएफटी छात्र शामिल हुए थे जो विभिन्न पाठ्यक्रम के थे। ये छात्र समय सीमा में कोर्स पूरा नहीं कर सकते। एनएफटी के दायरे में आने वाले छात्रों को दो अनुकंपा अवसर दिए जा रहे हैं। ये ऐसे छात्र हैं जो समय सीमा में कोर्स पूरा नहीं कर सके हैं। छात्र हित को ध्यान में रखकर इन्हें फिर मौका दिया जा रहा है ताकि ये कोर्स पूरा कर लें। R S Rajput, registrar RGPV. तो दोस्तों, आरजीपीवी ऐसे छात्रों के लिए दो मौका देने जा रही है, जिसमें एक आपका जनवरी मीन्स जो अभी रिसेंटली चल रहा है इस एग्जाम में अपीयर हो सकते हैं एनएफटी के छात्र, या दूसरा मई जून। तो इसके लिए आरजीपी ने प्रॉपर नोटिफिकेशन जारी किया है आपके एनएफटी से संबंधित, और इसके पहले किस ईयर तक एडमिटेड स्टूडेंट हैं जो कि इसमें अपीयर हो सकते हैं जनवरी के एग्जाम में, और जो नेक्स्ट है वो आपका मई जून में होगा। तो दोस्तों, यदि कोई भी इस तरह का छात्र है जो एनएफटी में आ रहा है या एनएफटी से एग्जाम में अपीयर होना चाहता है, वो आरजीपीवी के नोटिस को रीड करे केयरफुली और अपने संबंधित इंस्टीट्यूट से संपर्क करे, जिससे आपके एग्जाम फॉर्म और एग्जाम में अपीयर की कार्रवाई पूरी की जा सके। Thank you.